हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है उसका नाम है Freons, जिसको हम Freons भी कहते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी Definition के बारे में, परिभाषा के बारे में। तो यहाँ ध्यान रखेंगे आप कि पॉलीक्लोरोफ्लोरोएल्केन्स जो होते हैं उन्हीं को हम Freons कहते हैं। किन्हें? Polychlorofluoroalkanes are called freons. अब पॉली का अर्थ क्या होता है? दो या दो से ज़्यादा, टू एंड मोर। क्लोरो यानी क्लोरीन एटम, फ्लोरो यानी फ्लोरीन एटम, और एल्केन में प्रेजेंट होते हैं कार्बन एटम। तो कहने का अर्थ यह है कि क्लोरीन और फ्लोरीन कार्बन के साथ संयोजित होकर, जुड़कर, कॉम्बाइन होकर ये निर्माण करते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन का, जिनको हम CFC भी कहते हैं, और क्लोरोफ्लोरोकार्बन को ही हम Freons कहते हैं। इसके बाद जो अगला पॉइंट है अपना, वो है Freons का Synthesis, यानी Synthesis ऑफ Freons, कि आखिर Freons को हम किस प्रकार से सिंथेसाइज करते हैं। तो यहाँ पर ध्यान ये रखने वाली बात है कि methane और एथेन के क्लोरोफ्लोरो जो व्युत्पन्न हैं उनका निर्माण हम करते हैं CCl4 और हेक्साक्लोरोएथेन के द्वारा। क्योंकि CCl4 में एक कार्बन है तो CCl4 के द्वारा हम बनाते हैं methane का क्लोरोफ्लोरो डेरिवेटिव, और क्योंकि हेक्साक्लोरोएथेन में दो कार्बन हैं तो इसके द्वारा हम बनाते हैं एथेन का क्लोरोफ्लोरो डेरिवेटिव। अब यहाँ पर सबसे पहले methane का जो क्लोरोफ्लोरो जो डेरिवेटिव है, व्युत्पन्न है, उसके निर्माण के लिए हमने यहाँ पर लिया है CCl4 carbon tetrachloride. इसकी क्रिया हम करवाएंगे HF के साथ एंटीमनी पेंटाक्लोराइड की उपस्थिति में। इसका एक H, इसका एक Cl क्रिया करके निकालेगा HCl। बाकी शेष क्या बचा? एक कार्बन, यहाँ से एक Cl गया है तो रहे यहाँ पे 3 Cl और इसका एक F, तो ये हो गया CCl3F, जिसका नाम होता है Freons 11। अब जो यहाँ पर आपको मिला है इसकी क्रिया वापस हम करवाएंगे HF के साथ एंटीमनी पेंटाक्लोराइड की उपस्थिति में।
तो वापस इसका एक H, इसका एक Cl, ये निकालेगा HCl, बाकी शेष क्या बचा, यहाँ कार्बन है ही, यहाँ बचे दो Cl, एक जा चुका है, और इसका एक F, इसका एक F, ये हो जाएगा F2, और जो यहाँ मिलेगा ये हो जाएगा Freons 1,2। ये तो आपको यहाँ मिल गए मैथेन के क्लोरोफ्लोरो व्युत्पन्न। अब एथेन के क्लोरोफ्लोरो व्युत्पन्न को बनाने के लिए हमने लिया है हेक्साक्लोरोएथेन, जिसकी क्रिया हमने करवाई है HF के साथ, क्योंकि यहाँ दो कार्बन हैं तो दो ही मोल लिए हैं आपने HF के एंटीमनी पेंटाक्लोराइड की उपस्थिति में। और जब आप रिएक्शन कराओगे तो इसके तो दो H, इसके दो Cl, ये निकालेगा ट्वाइस HCl। अब बचा क्या, ये हो गया C2, यहाँ से दो Cl गए तो यहाँ बचे 4, तो ये हो गया Cl4, यहाँ दो F बाकी हैं तो ये हो गया F2, और ये आपको मिलेगा Freons 1,1,2, और इसको हम नाम देते हैं तो ये होता है टेट्राक्लोरो, क्योंकि 4 Cl हैं, डाईफ्लोरो, दो फ्लोरीन के एटम हैं और दो कार्बन, तो क्या हो जाएगा ये इथेन। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं Nomenclature of freons के बारे में। तो freons का जो Nomenclature है वो हम करते हैं Freons XYZ के रूप में। सबसे पहले लिखेंगे आप Freons, यहाँ जो X लिखा है ये क्या होता है C-1, यानी Freons के मॉलिक्यूल में जितने कार्बन होंगे उसमें से आप एक कम कर देंगे। Y क्या होता है, जितने भी Freons के जो मॉलिक्यूल हैं उसमें जितने H होंगे उसकी संख्या में आप एक जोड़ देंगे। यहाँ Z क्या है, Z होता है नंबर ऑफ फ्लोरीन एटम, यानी Freons के मॉलिक्यूल में जितने भी फ्लोरीन एटम होंगे वो Z को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया है CFCl3, जो एक Freons है, क्योंकि इसमें क्लोरो Cl है, फ्लोरो F है, कार्बन C है। तो पहले लिखा है मैंने Freons, क्योंकि आप जानते हैं नामकरण Nomenclature हम करते हैं XYZ। यहाँ X क्या है, C-1, इसमें नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं 1, तो ये हो जाएगा 1 - 1 0, तो आप यहाँ पे 0 लगा देंगे। फिर है Y, Y क्या होता है H + 1, क्योंकि इस अणुसूत्र में एक भी H नहीं है तो ये हो जाएगा 0 + 1 मीन्स 1। और फिर आप देखोगे लास्ट में Z, Z क्या होता है नंबर ऑफ फ्लोरीन एटम कितने F हैं 1, तो ये हो जाएगा 1। तो इसका जो आएगा नाम ये हो जाएगा Freons 0 1 1 लिखो या Freons 1 1 लिखेंगे।
अब हमने यहाँ पर कई क्लोरोफ्लोरोकार्बन लिए हैं जिनका हमने लिया है मॉलिक्यूलर फार्मूला, उनके हम यहाँ पर नाम लिखेंगे और यहाँ पर हम उनके लिए एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालेंगे। जो सबसे पहला है, आप जानते हैं एक्स होता है C-1, कितने कार्बन हैं 1, तो 1 - 1 0। वाई ये होता है H + 1, कितने H है यहाँ पर, एक भी नहीं है, तो 0 + 1 1। Z number of fluorine atom कितने F हैं 1, तो यह हो जाएगा 1। तो नाम क्या हो जाएगा 0 1 1 0। आप आगे है मेंशन करें चाहे नहीं करें, तो इसका सिंपली नाम हो जाएगा Freons 1 1। अगला एग्जाम्पल ये लिया है मैंने मॉलिक्यूलर फार्मूला, तो यहाँ देखोगे आप X होता है C-1, कितने कार्बन है 1, तो 1 - 1 ये भी हो जाएगा 0। Y क्या होता है H + 1, कितने H है 0, तो 0 + 1 1। Z number of fluorine atom कितने F हैं 2, तो यहाँ हो जाएगा Z 2, तो इसका नाम हो जाएगा Freons 1 2। नेक्स्ट लिया देखो मैंने यहाँ पर C2FCl5, यहाँ देखोगे आप X ये होता है C-1, इसमें नंबर ऑफ कार्बन 2 हैं तो ये हो जाएगा 2 - 1 मीन्स 1। Y होता है H + 1, H 0 है तो 0 + 1 1। ये होता है Z बराबर नंबर ऑफ फ्लोरीन एटम, एक F है तो 1, तो इसका नाम हो जाएगा Freons 1 1 1। अगला है C2F2Cl4, यहाँ ये होगा X C-1 2 है, 2 - 1 1। यहाँ Y H + 1 0 H है तो 0 + 1 1। नंबर फ्लोरीन 2 है तो यहाँ आ जाएगा 2, तो इसका नाम हो जाएगा Freons 1 1 2। इसके बाद जो अगला हम ले रहे हैं वो है C2F3Cl3। यहाँ X लोगे आप तो ये होगा C-1, तो यहाँ 2 कार्बन है तो हो जाएगा 2 - 1 1। Y होता है H + 1, 0 H है तो 0 + 1 1। नंबर फ्लोरीन 3 है तो इसका नाम हो जाएगा Freons 1 1 3। नेक्स्ट लिया आपने यहाँ पर C-1 2 है, ये 1, H + 1 H 0 है, 0 + 1 1। यहाँ नंबर फ्लोरीन 4 है तो ये हो जाएगा Freons 1 1 4। इस प्रकार से हम Freons का जो Nomenclature है, नामकरण है, वो हम करते हैं।
इसके बाद जो हम नेक्स्ट पॉइंट ले रहे हैं वो है प्रॉपर्टीज़ ऑफ freons. आखिर जो freons हैं उनकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो क्या क्या होती हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आप ध्यान रखेंगे कि ये कलरलेस, ऑर्डरलेस और वोलेटाइल लिक्विड हैं, रंगहीन, गंधहीन, वाष्पशील द्रव हैं। सेकंड पॉइंट ध्यान रखेंगे आप कि ये हाईली इनर्ट हैं, ये अत्यंत अक्रियाशील हैं। और थर्ड पॉइंट आप ध्यान रखेंगे यहाँ पर कि ये हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पे स्टेबल होते हैं, स्थायी होते हैं, अर्थात उच्च ताप व दाब पर ये स्थायी होते हैं। ये तीन पॉइंट लिखे हैं मैंने प्रॉपर्टीज ऑफ freons के, जो आपको याद रखने हैं। इसके बाद हम बात करेंगे environmental impact of freon. Freon का वातावरण पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो जो freons होते हैं उनका सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है ओजोन लेयर पर, ओजोन परत पर। यानी ये जो freons होते हैं ये ओजोन लेयर के डिप्लेशन के लिए, उसके ह्रास के लिए, उसकी कमी के लिए, अपक्षय के लिए उत्तरदायी होते हैं, रेस्पॉन्सिबल होते हैं। और ये जो ओजोन लेयर होती है, ओजोन जो होती है, अगर ये पृथ्वी की सतह पर होती है तब तो ये विषाक्त होती है, टॉक्सिक पॉइजनस होती है। लेकिन ये जो ओजोन लेयर है ये समताप मंडल में स्थित होती है, जो सूर्य से आने वाली जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं, पराबैंगनी किरणें हैं, उनको अवशोषित करने का कार्य करती है। और जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं अगर इनकी मात्रा अधिक हो जाएगी पृथ्वी पर तो इस पर क्या क्या प्रभाव पड़ेंगे वो मैंने यहाँ पर पॉइंट के रूप में लिखे हैं। सबसे पहला इफेक्ट होगा कि जो स्किन कैंसर है, त्वचा कैंसर है, वो बढ़ जाएगा और जो पादप वगैरह हैं, प्लांट्स वगैरह हैं, वो समाप्त हो जाएंगे, उनको नुकसान पहुँचेगा। और थर्ड है समुद्र का जो प्रकाश क्षेत्र है, फोटिक जोन है, में प्लावक की जो आबादी है उसमें कमी हो जाएगी। अगला है कि आंख संबंधी जो रोग हैं जैसे मोतियाबिंद हैं, उनकी संभावना बढ़ जाएगी। और जो मनुष्यों में जो इम्यूनिटी पावर है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी मानव की जो प्रतिरोधक क्षमता होगी उसमें कमी आएगी। ये पांच प्रभाव पड़ेंगे अगर अल्ट्रावायलेट रेज हैं उनकी मात्रा पृथ्वी पर अधिक हो जाए।
जो freons होते हैं अपनी लोअर रिएक्टिविटी के कारण से ये क्षोभ मंडल ट्रोपोस्फीयर में बिना नष्ट हुए समताप मंडल में पहुंच जाते हैं, जहां पर ओजोन लेयर होती है। और अगर मान लिया ये Freons है, ये लिया मैंने यहाँ पे CFCl3, अगर वहाँ पर यूवी लाइट जो होगी उसकी प्रेजेंस में वहाँ पे होगा होमोलाइटिक फ्यूजन होगा, समास विखंडन होगा, तो उससे क्या होगा कि एक क्लोरीन फ्री रेडिकल, क्लोरीन मुक्त मूलक उत्पन्न होगा। और जो ये क्लोरीन मुक्त मूलक है ये ओजोन मॉलिक्यूल ओजोन अणु के साथ क्रिया करके O2 को निकालेगा और यह क्लोरीन मोनोऑक्साइड मुक्त मूलक का निर्माण करेगा। और जो यहाँ बना हुआ क्लोरीन मोनोऑक्साइड मुक्त मूलक है, फ्री रेडिकल है, ये ओजोन के साथ क्रिया करके वापस जनरेट करेगा क्लोरीन फ्री रेडिकल को और साथ में O2 को रिमूव करेगा। यहाँ पर जो आपको मिलेगा क्लोरीन फ्री रेडिकल, ये वापस ओजोन के साथ क्रिया करेगा, सेम प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहेगा। और ये जो रिएक्शन होती है यह एक चेन रिएक्शन है जो लगातार चलती रहेगी। और इसमें एक बात सबसे ध्यान रखने वाली ये है कि एक जो क्लोरीन एटम होता है वो 1 लाख जो ओजोन मॉलिक्यूल हैं उनके साथ रिएक्ट करके, क्रिया करके उनको समाप्त कर देता है। यानी एक क्लोरीन एटम 10 लाख ओजोन के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको समाप्त कर देगा, जिससे ओजोन परत का डिप्लेशन होगा, उससे उस जो ओजोन लेयर होगी पतली हो जाएगी और सूर्य की जो यूवी लाइट हैं, यूवी रेज हैं, वो पृथ्वी पे आएंगी, जिससे मनुष्यों को नुकसान पहुंचेगा। इसीलिए लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए हम 16 सितंबर को ओजोन कंजर्वेशन डे के रूप में हम इसको सेलिब्रेट करते हैं। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि जो freons हैं उनके यूजेज क्या क्या हैं, Freons के उपयोग क्या हैं। तो जो Freons के जो उपयोग हैं उनको याद करने के लिए मैंने यहाँ पे शॉर्ट ट्रिक बनाई है जो आपको याद रखना है। Air, AIR, air. A indicate for aerosol propellant, I indicate for inert solvent, R indicate for refrigerants. यानी सबसे पहले यूज क्या है कि जो freons होते हैं उनका यूज हम करते हैं एज ए इनर्ट सॉल्वेंट, अक्रिय विलायक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है।
दूसरा क्या है कि जो freons हैं उनका जो यूज है, उपयोग है, वो हम करते हैं Refrigrants के रूप में। जो रेफ्रिजरेटर होते हैं, फ्रिज हैं, एयर कंडीशनर हैं और जो कोल्ड स्टोरेज जो होते हैं उनमें इसका उपयोग किया जाता है Refrigrants के रूप में। और तीसरा उपयोग मैंने आपको बताया कि जो freons हैं इनका उपयोग हम एरोसॉल प्रोपेलेंट यानी एरोसॉल नोदक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। ये टॉपिक था हमारा आज का freons, जो एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसकी जो हमने स्टडी की, हमने पॉइंट वाइज स्टडी की, जिसमें सबसे पहले हमने बात की थी इसकी Definition के बारे में, फिर हमने बात की थी इसके Synthesis of freons के बारे में, फिर बात की थी हमने Nomenclature of freons के बारे में, फिर हमने बात की थी प्रॉपर्टीज ऑफ freons के बारे में, और फिर हमने बात की यहाँ पर कि जो freons हैं उनका एनवायरमेंटल पर क्या प्रभाव पड़ेगा एनवायरनमेंट पे, और लास्ट में हमने बात की यूजेज ऑफ freons के बारे में। और ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है, को आप ध्यान से पढ़ें। अब यहाँ पर हम Freon के नाम के आधार पर उसका केमिकल फार्मूला, रासायनिक सूत्र लिखेंगे। Freon का नामकरण हमने किया था Freon XYZ के रूप में, जहाँ पर X C-1 होता है, Y H+1 होता है, Z बराबर नंबर ऑफ फ्लोरीन एटम होता है। अगर एक कार्बन परमाणु चतुसंयोजी होता है, अर्थात कार्बन की वैलेंसी 4 होती है, एक कार्बन से अधिकतम 4 H जुड़ते हैं। अगर 2 कार्बन हैं तो उससे कुल मिलाकर अधिकतम 6 H 6 atom जुड़ते हैं। मान लिया पहला है अपना एग्जाम्पल Freon 11, इसका हमें केमिकल फार्मूला लिखना है। तो सबसे पहले आप Freon के आगे जो संख्या लिखी है उसको 3 डिजिट में कन्वर्ट कर लेंगे। तो मैंने आगे लगा दिया यहाँ पर 0। अब यहाँ देखिए X C-1 होता है, तो यहाँ पर 0 कब होगा, जब C की वैल्यू 1 होगी तब हो जाएगा 1 - 1 0। तो यहाँ कार्बन संख्या हो जाएगी 1, तो मैंने यहाँ लिखा C। अब जो लास्ट आप देख रहे हैं डिजिट वो है 1, यानी यहाँ पर लास्ट शो करता है फ्लोरीन एटम को। तो यहाँ पे कितने फ्लोरीन है इसके अंदर, 1, तो आप यहाँ पर एक फ्लोरीन का एटम लगा देंगे। कार्बन की वैलेंसी 4 है, एक आपने F लगा दिया, बाकी जो वैलेंसी बची है वो पूरी आप क्लोरीन एटम से पूरी कर देंगे।
इसके पश्चात Freons 111 का केमिकल फार्मूला हम लिखेंगे। तो यहाँ पर 3 डिजिट हैं, तो यहाँ 1 कब आएगा? 1 तब आएगा जब यहाँ पे कार्बन 2 हो, तो इसमें क्या होंगे यहाँ पर, ये हो जाएगा C2। Last digit यहाँ बता रही है किसको, नंबर ऑफ फ्लोरीन को, तो मैंने यहाँ पर F लगा दिया। अब आप जानते हैं 2 कार्बन है तो उससे जुड़ते हैं कुल मिला के 6 एटम, तो यहाँ एक F आ गया, तो बाकी जो यहाँ पर बचे हुए हैं वो आप यहाँ जोड़ देंगे कितने, 5 Cl आप जोड़ देंगे तो 5 Cl हो गए और एक F, तो कुल मिला के 6 एटम इसके हो जाएंगे। इसके पश्चात हम ले रहे हैं यहाँ पर अब Freons 12, इसको वापस आप 3 डिजिट में कन्वर्ट करेंगे तो मैंने यहाँ पर आगे 0 लगा दिया। यहाँ 0 कब आएगा, जब C-1 यानी C क्या हो, 1 हो, तो यहाँ पर एक कार्बन आएगा। एक कार्बन से आपको पता है कि लास्ट ये दर्शाता है किसको, फ्लोरीन को, तो आप यहाँ पे F लगा देंगे कितने, 2। अब आप जानते हैं एक कार्बन से जुड़ते अधिकतम 4 एटम, 2 आपने लगा दिए फ्लोरीन और बाकी जो यहाँ बचे हैं वो लगा दिया आपने यहाँ पे क्लोरीन एटम, तो ये हो जाएगा CCl2F2। अगला हम ले रहे हैं यहाँ पर Freons 114। यहाँ पर देखो 3 डिजिट हैं तो यहाँ 1 है। 1 कब होगा, जब यहाँ पे कार्बन की संख्या 2 होगी और आप जानते हैं लास्ट डिजिट बताता है फ्लोरीन एटम की संख्या को, तो आप यहाँ पर लगा देंगे 4 फ्लोरीन लगा देंगे और 2 कार्बन हैं तो यहाँ से जुड़ते हैं कुल मिला के 6 एटम, 2 फ्लोरीन लगा दिए, तो बाकी जो बचे हैं वो आप यहाँ पे क्लोरीन एटम लगा देंगे, तो ये हो जाएगा C2Cl2F4। इस प्रकार से आप यहाँ पर Freons का केमिकल फार्मूला, रासायनिक सूत्र आप बना लेंगे उनके दिए गए Nomenclature या उनके दिए गए नाम के आधार पर। इस प्रकार से आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और इस प्रकार से आप जो Freons हैं उनका केमिकल फार्मूला लिख लेंगे उनके नाम के आधार पर। धन्यवाद।